तो एक मिनट हो गया है, चलिए देखते हैं। वाह, तो देखिए कितना कलरफुल लग रहा है मेरा सब्जी और खुशबू भी बहुत ज़बरदस्त आ रहा है। हेलो दोस्तों, आज मैं बनाने वाला हूँ दो कच्चे आलू से बहुत ही स्वादिष्ट recipe और इस recipe को बनाने में झंझट भी नहीं है और झटपट में बन भी जाता है। और ये recipe अगर आप अपने मेहमान को बनाकर खिलाएंगे तो आपका मेहमान भी तारीफ़ करते हुए नहीं थकेंगे। तो चलिए वीडियो को शुरू करते हैं। तो वीडियो शुरू करने से पहले अगर आपको ये वीडियो अच्छा लगे तो वीडियो को लाइक शेयर करें और आपका अपना चैनल recipe in हिन्दी24 को सब्सक्राइब करना ना भूलें। तो देखिए मैं दो आलू को कद्दूकस कर लिया हूँ और अच्छी तरह वॉश कर लिया हूँ। ये देखिए इस तरह मैं कद्दूकस कर लिया हूँ और दो प्याज ले लिया हूँ मीडियम साइज़, इसे मैं लंबा लंबा कट कर लिया हूँ। तो चलिए सबसे पहले मैं एक प्लेट ले लेता हूँ और इसमें डाल देता हूँ आलू और प्याज, साथ में तीन से चार हरी मिर्ची बारीक काट के और हरा धनिया, एक चम्मच लहसुन अदरक और मिर्ची में कूट लिया था, नमक स्वाद अनुसार मैं दो चम्मच डालूंगा इसमें अरारोट और दो चम्मच मैदा, आधा चम्मच जीरा पाउडर, आधा चम्मच गरम मसाला, आधा चम्मच हल्दी पाउडर। तो अब मैं इसमें आधा चम्मच अजवाइन डाल देता हूँ। इसे अच्छी तरह मिक्स कर लेना है। तो चलिए इसे हम अच्छी तरह मिक्स कर लेते हैं। तो देखिए इसे हम अच्छी तरह मिक्स कर लिया हूँ और ये देखिए इसमें ज़्यादा मैदा और अरारोट दिखता भी नहीं है। इसमें अगर ज़्यादा आप डाल देंगे तो अरारोट और मैदे का टेस्ट आने लगेगा। तो इसमें मैदा और अरारोट उतना ही डालना है जिससे कि हमारा पकौड़े का बेंडिंग अच्छा हो जाए, ज़्यादा नहीं डालना है। तो देखिए मेरा पकौड़ा कितना अच्छा बन रहा है। तो चलिए अब पकौड़े को फ्राई कर लेते हैं। तो मेरा तेल गर्म हो गया है, तो चलिए मैं पकौड़े को अब तेल में डाल देता हूँ। तो एक एक करके सारे पकौड़ा डाल देना है और पकौड़े जब तेल में डाले तो सावधानी से। तो देखिए मैं सारे पकौड़े को तेल में डाल दिया हूँ और अब मैं गैस फ्लेम मीडियम कर देता हूँ। गैस फ्लेम मीडियम कर दिया हूँ और इसे अच्छी तरह फ्राई कर लेना है। तो चलिए मैं सबसे पहले फ्राई कर लेता हूँ। तो देखिए मेरा पकौड़ा लगभग फ्राई हो गया है। इसे पाँच से दस सेकेंड हाई फ्लेम पे और फ्राई करेंगे। तो देखिए मेरा पकौड़ा अच्छी तरह से फ्राई हो गया है। तो चलिए अब हम निकाल लेते हैं। देखिए मेरा पकौड़ा तैयार हो गया है। तो चलिए अब हम ग्रेवी बना लेते हैं। तो ग्रेवी बनाने के लिए मैं तीन से चार चम्मच तेल ले लिया हूँ और तेल को मैं गर्म कर लिया हूँ और अक्खे मसाला में ले लिया हूँ दो लाल मिर्च, दो तेज़ पत्ता, थोड़ा सा दालचीनी, तीन हरी इलायची और चार लौंग, एक बड़ी इलायची, थोड़ा सा साबुत जीरा। तो चलिए मैं इसमें डाल देता हूँ। तो जैसे मेरा जीरा फटने लगे तो मैं डाल दूंगा इसमें प्याज। देखिए मैं एक बड़ा साइज़ प्याज लिया था और इसे बारीक काट लिया हूँ।
और प्याज को गोल्डन ब्राउन होने तक भून लेना है। तो चलिए प्याज को हम गोल्डन ब्राउन होने तक भून लेते हैं। तो देखिए मेरा प्याज ब्राउन हो गया है। तो अब मैं इसमें डाल दूंगा एक चम्मच अदरक, लहसुन और मिर्ची। ये मैं पहले कूट के ले लिया हूँ। और लहसुन अदरक को भी 15 से 20 सेकेंड भून लेना है। तो अब मैं इसमें डाल देता हूँ टमाटर। देखिए मैं एक बड़ा साइज टमाटर लिया था और इसे पीस लिया हूँ। दोस्तों आप चाहे तो इसमें दही भी डाल सकते हैं और नमक डाल दूँगा स्वाद अनुसार। नमक पकौड़े में डाला हूँ इसलिए नमक हिसाब से ही डालें और अच्छी तरह भून लेना है। तो अच्छी तरह मैं टमाटर को भून लिया हूँ। तो अब गैस फ्लेम में थोड़ा स्लो कर देता हूँ और थोड़ा सा मैं इसमें पानी डाल देता हूँ और इसके बाद डाल देता हूँ मसाला। मैं पानी इसलिए डाल दिया हूँ पहले कि मसाला जले ना। एक चम्मच धनिया पाउडर, आधा चम्मच मिर्ची पाउडर, आधा चम्मच हल्दी पाउडर, आधा चम्मच काश्मीरी लाल मिर्च पाउडर, आधा चम्मच जीरा पाउडर, आधा चम्मच गरम मसाला और आधा चम्मच सब्जी मसाला। आप इसके जगह पे किचन किंग या कुछ और आपका पसंदीदा यूज कर सकते हो और इसे अच्छी तरह भून लेना है। तो चलिए अब गैस फ्लेम फास्ट कर लेता हूँ। तो देखिए मैं मसाले को अच्छी तरह भून लिया हूँ, मसाला तेल छोड़ दिया है। तो अब मैं इसमें डाल देता हूँ पानी। पानी आप अपने हिसाब से डालें जितना आप ग्रेवी रखना चाहते हैं। और ग्रेवी में उबाल आने तक ग्रेवी को ढक देना है। तो चलिए मैं ढक देता हूँ दो से तीन मिनट के लिए। तो दो से तीन मिनट हो गया है। तो देखिए हमारा ग्रेवी में अच्छी तरह उबाल आ गया है। तो अब मैं इसमें डाल देता हूँ थोड़ा सा कस्तूरी मेथी घिस के, इसका फ्लेवर बहुत अच्छा आता है, और साथ में हरा धनिया, और इसे चला ले। तो ये देखिए मेरा ग्रेवी थोड़ा पानी टाइप का है। तो मैं पानी इसलिए रखा हूँ क्योंकि पकौड़ा है और पकौड़े में मैदा अरारोट है तो वो थोड़ा ग्रेवी टानेगा, तो इसलिए मैं पानी थोड़ा ज़्यादा डाला हूँ। तो चलिए अब मैं इसमें पकौड़ा डाल देता हूँ और इसे चला लेता हूँ। अब चलाने के बाद गैस फ्लेम स्लो कर लेना है और ज़्यादा नहीं, बस एक मिनट के लिए आपको ढक देना है। तो एक मिनट हो गया है, चलिए देखते हैं। वाह, तो देखिए कितना कलरफुल लग रहा है मेरा सब्जी और खुशबू भी बहुत ज़बरदस्त आ रहा है। तो दोस्तों अगर आपको ये वीडियो पसंद आया हो तो वीडियो को करें लाइक और चैनल को करें सब्सक्राइब, और हाँ अपने दोस्तों के साथ इस वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें।